हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे Nalanda विश्वविद्यालय से जुड़े अनेक तथ्य। Nalanda विश्वविद्यालय कैसे बना, उसका इतिहास, उसकी ख्यातियाँ और बहुत कुछ। इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें, ताकि आगे भी हम ऐसे ही रोचक तथ्यों से बड़े वीडियो आपके लिए लाते रहें। प्राचीन काल में Nalanda में बौद्ध विश्वविद्यालय था और एशिया में सबसे बड़ा स्नातकोत्तर शिक्षा का केंद्र था। 5वीं शताब्दी के आरंभ से 700 वर्ष तक यहाँ बौद्ध धर्म, दर्शन तथा अन्य विषयों की शिक्षा दी जाती थी। चीन, जापान, कोरिया, मंगोलिया, तिब्बत और श्रीलंका आदि देशों से विद्यार्थी यहाँ आकर कई वर्ष तक शिक्षा प्राप्त करते थे और कठोर जीवन बिताते थे। प्रसिद्ध चीनी यात्री हवांग यान ने भी यहीं आकर 5 वर्ष तक शिक्षा प्राप्त की थी। इस विद्यालय में लगभग 10,000 विद्यार्थी और 1500 आचार्य थे। नागार्जुन, शीलमद्द, आर्यदेव, कुमारजीव, दीपकर, कमलशील तथा पद्मसंभव आदि आचार्यों ने यहीं से शिक्षा प्राप्त की थी और विद्या की ज्योति विदेशों में ले गए। Nalanda का सही अर्थ क्या होता है? संस्कृत के अनुसार नालम ददाति इति Nalanda का अर्थ है कमल का फूल। कमल के फूल के डंठल को ज्ञान का प्रतीक माना जाता है। दा का अर्थ देना है, अतः जहाँ ज्ञान देने का अंत ना हो उसे Nalanda कहा जाता है। आइए जानते हैं इसका इतिहास। Nalanda का इतिहास बहुत प्राचीन है। ईसा से 5वीं तथा 6ठी शताब्दी पूर्व में भगवान महावीर और भगवान बुद्ध के युग तक यहाँ का इतिहास फैला हुआ है। जैन ग्रंथों के अनुसार Nalanda राजगीर के उत्तर पश्चिम में एक उपनगर था और महावीर स्वामी ने Nalanda और इसके निकट राजगीर में 14 वर्ष गुजारे थे। बौद्ध धर्म के साहित्य के अनुसार भगवान बुद्ध अक्सर यहाँ आते जाते थे। यह नगर बहुत खुशहाल था और यहाँ की आबादी बहुत घनी थी। यहाँ एक आम का बगीचा था जिसे पवारिक कहते थे। भगवान बुद्ध के दो प्रमुख शिष्यों सरिपुत्र और मार्दलापन का जन्म Nalanda में ही हुआ था। सरिपुत्र का देहांत Nalanda में उसी कमरे में हुआ जहां वह पैदा हुए थे। उनकी मृत्यु का कमरा बहुत पवित्र माने जाने लगा और बौद्धों के लिए वो तीर्थ स्थान बन गया। आइए जानते हैं कि Nalanda विश्वविद्यालय की स्थापना हुई कैसे। सम्राट अशोक ने Nalanda में इस स्थान पर मंदिर बनवाया, इसलिए सम्राट अशोक को Nalanda विहार का संस्थापक भी माना जाता है। Nalanda की खुदाई में समुद्रगुप्त के समय का एक ताम्रपत्र और कुमारगुप्त का एक सिक्का भी मिला है। इसलिए Nalanda विहार कुमारगुप्त आदि गुप्त सम्राटों के बनवाए हुए माने जाते हैं। कन्नौज के राजा हर्षवर्धन ने Nalanda विश्वविद्यालय को बहुत धन दिया था। उसने लगभग 100 गांव की मालगुजारी इस विश्वविद्यालय के नाम छोड़ दी थी।
उन गांवों में विश्वविद्यालय की आवश्यकता के अनुसार चावल, घी और दूध आदि आने लगा। इसलिए विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को पूरी खुराक इन गांवों से मुफ्त मिलने लगी और उनको कहीं भिक्षा मांगने नहीं जाना पड़ता था। कुछ मतों के अनुसार सम्राट अशोक ने 1200 गांव Nalanda विश्वविद्यालय के लिए दे दिए थे कि इनसे जो आमदनी होगी उससे विश्वविद्यालय का खर्चा चलाया जाएगा। विद्यालय में विद्यार्थियों से कोई फीस नहीं ली जाती थी और उनको खाना पीना भी मुफ्त में दिया जाता था। चीनी यात्री हवांग यांग के कथन के अनुसार Nalanda के विद्यार्थियों को खाने पीने के लिए भिक्षा नहीं मांगनी पड़ती थी। हवांग यांग के बाद इति संघ 673 ईस्वी में भारत पहुंचा। उसने भी कई वर्षों तक Nalanda में विद्या ग्रहण की थी। 9वीं शताब्दी के आरंभ में बंगाल के राजा देवपाल के समय Nalanda उन्नति के उच्चतम शिखर पर पहुंच चुका था। तिब्बत के सम्राट सांगयांग गम्पो ने आचार्य देवविद से बौद्ध और ब्राह्मण साहित्यों का ज्ञान भी प्राप्त किया था। एक समय ऐसा भी आया था जब Nalanda विश्वविद्यालय में किसी ने आग लगा दी थी और उसे खंडहर बना दिया। 5वीं शताब्दी में ब्राह्मण दार्शनिक कुमारिल और शंकराचार्य के प्रयत्नों से तथा उपदेशों से बौद्ध धर्म को बहुत धक्का लगा। उन्होंने सारे भारत में घूम घूम कर तर्क तथा शास्त्रार्थ के द्वारा बौद्धों को हराया और उनसे अपना मत मनवाया। इसलिए प्राचीन बौद्ध केंद्र सब वीरान हो गए। बिहार और बंगाल में सरकारी संरक्षण के कारण बौद्ध धर्म जीवित था, परंतु अन्य राज्यों में उसका प्रभाव घट रहा था। आखिरी चोट जो बौद्ध धर्म पर पड़ी वह सन 1205 में मोहम्मद बख्तियार खिलजी का Nalanda विश्वविद्यालय पर आक्रमण था। उसने इसे कोई किला समझा और इसे नष्ट कर दिया। मोहम्मद खिलजी के आक्रमण के बाद मुदित मुद्रा नाम के एक व्यक्ति ने इसका पुनर्निर्माण कराया और शीघ्र पश्चात मगध के राजा के मंत्री कुकुटा सिंह ने यहाँ मंदिर भी बनवाया। इसके बाद एक धर्म उपदेश के समय दो क्रोधित ब्राह्मण तीर्थ करने यहाँ आए। कुछ नटखट भिक्षुओं ने उनके ऊपर हाथ पैर धोने का पानी फेंक दिया। उन ब्राह्मण ने 12 वर्ष तक सूर्य को प्रसन्न करने के लिए तपस्या की और तपस्या के बाद यज्ञ किया। उन्होंने यज्ञ की अग्नि के सुलगते हुए अंगारे Nalanda विश्वविद्यालय तथा बौद्ध मंदिर आदि में फेंक दिए, जिसकी प्रचंड आग से विश्वविद्यालय में आग लग गई और विश्वविद्यालय नष्ट हो गया। उसके बाद यहाँ कोई निर्माण नहीं हुआ और धीरे धीरे समय के साथ इस स्थान का अस्तित्व भी मिट गया। Nalanda विश्वविद्यालय जब खंडहर बन चुका था, उन खंडहरों का कब और कैसे पता चला? सन 1812 में बकानम हैमिल्टन को बड़ा गांव जहां Nalanda खंडहर है, वहां से कुछ ब्राह्मण मूर्तियां और कुछ बौद्ध मूर्तियां मिली। कंघिम ने इन्हें Nalanda से संबंधित ठहराया। कुछ साल बाद ब्रेडली ने चैत्य स्थान पर खुदाई करवाई। 20 साल तक पुरातत्व विज्ञान ने भी यहाँ खुदाई कराई, जिससे Nalanda विश्वविद्यालय के खंडहर का पता चला।
Nalanda विश्वविद्यालय 7 मील लंबी और 3 मील चौड़ी भूमि में फैला हुआ था, किंतु केवल 1 वर्ग मील में ही इसकी खुदाई का काम हुआ, जिसमें विश्वविद्यालय के 2 भाग मिले। एक भाग में हॉस्टल कम कॉलेज था और जो एक ही लाइन में था, और दूसरे भाग में एक लाइन में भगवान बुद्ध के मंदिर मिले। 11 बौद्ध विहार एक लाइन में मिले हैं। अब इन्हें 11 ब्लॉक कहते हैं। जो कुछ एक ब्लॉक में है वैसा ही हर ब्लॉक में है। इनकी 2 मंजिलें नीचे अभी भी दबी हुई हैं। तल पर पहली मंजिल गुप्त काल की है। 7वीं शताब्दी में पहली मंजिल को ढककर दूसरी मंजिल हर्षवर्धन ने बनवाई थी और दूसरी मंजिल को ढककर देवपाल ने तीसरी मंजिल बनवाई थी। यहाँ प्रत्येक ब्लॉक में एक लेक्चर हॉल है। यहाँ आचार्य पढ़ाते थे। एक ब्लैक बोर्ड था। लेक्चर हॉल में ही एक कुआं भी था। लेक्चर हॉल के चारों तरफ कमरे थे जिनमें विद्यार्थी और आचार्य रहते थे। यह कॉलेज आवासीय था। कमरों तथा लेक्चर हॉल के बीच में चारों तरफ बरामदा था। एक तरफ बाथरूम था जिसमें लेक्चर हॉल के कुएं से पानी जाता था। कपड़े धोने के लिए चबूतरा भी था। रोशनदान भी थे। ब्लॉकों को समझने के लिए सरकार ने यहाँ एक नक्शा भी बना दिया है। तो ये था हमारे भारत देश के महान विश्वविद्यालय का इतिहास, जो कि दुनिया भर में प्रसिद्ध था, जहाँ से लोग दूर दूर से पढ़ने आते थे। हमें गर्व है कि हम इस देश में जन्मे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि Nalanda विश्वविद्यालय फिर से एक बार शुरू किया जाए, जिससे हमारे देश में शिक्षा का स्तर और भी बढ़ सके। अगर आप इस बात से सहमत हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें।